प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है उज्जैन जिले की चिट्ठी। आलेख हेमेंद्रनाथ तिवारी, वाचन स्वर धारणा सचदेव। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में ऐतिहासिक और सांस्कृतिक नगरी उज्जैन का निर्णायक योगदान रहा है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में उज्जैन जिले के जिन नगरीय व कस्बों ने सक्रिय भूमिका का निर्वहन किया है, उनमें उज्जैन, बड़नगर, खाचरौद, महिदपुर, झारड़ा और तराना आदि ऐसे क्षेत्र रहे हैं। जिले के महिदपुर में सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सर्वाधिक प्रभाव रहा था। महिदपुर अब उज्जैन जिले का महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल भी है। सन 1817 ईस्वी में अंतिम आंगल मराठा युद्ध के समय महिदपुर होलकर राजकुमारी भीमाबाई सहित अनेक मराठा योद्धाओं के शौर्य का साक्षी रहा है। 8 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को महिदपुर छावनी पर उज्जैन खाचरौद के विद्रोहियों सहित लगभग 4500 व्यक्तियों ने स्वतंत्रता संग्राम में अपनी सक्रिय भूमिका का निर्वहन करते हुए महिदपुर छावनी पर हमला कर दिया था। शिवशंकर रावल, पंडित सूर्यनारायण व्यास और मोरेश्वर शास्त्री जैसी विभूतियां नमक सत्याग्रह में सम्मिलित रही थी। सन 1942 के छात्र और युवा आंदोलन में शहर के त्र्यंबक दामोदर पुस्तके, गोपी कृष्ण विजयवर्गीय, डॉक्टर हरिराम चौबे, कन्हैया लाल वैद्य, चंद्रभान जौहरी, अंबा प्रसाद तिवारी, अनंतलाल व्यास, अवंतीलाल जैन, गजानंद वर्मा, मौलाना मसूद अहमद, नंदलाल पौद्धार, रतनलाल शर्मा आदि सहित कई छात्र और युवकों ने इसमें अपनी महती भूमिका का निर्वहन किया था। उज्जैन स्वतंत्रता आंदोलन में उज्जैन की विभिन्न राजनीतिक संस्थाओं का भी योगदान रहा है, जिनमें आनंदी मित्र मंडल, युवराज लाइब्रेरी, शरद व्याख्यानमाला, राष्ट्र श्रृंगार मित्र मंडल, सर्वमंगला पाठशाला, भारत रात्रि पाठशाला, बज्मे अदब, थियोसोफिकल सोसाइटी, कल्प वृक्ष कार्यालय, बालचर संस्था आदि ने भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। स्वतंत्रता आंदोलन में उज्जैन जिले से कई महत्वपूर्ण स्वाधीनता सेनानियों ने अपनी सक्रिय भूमिका निभाई, जिनमें स्वर्गीय राधेलाल व्यास, विश्वनाथ वासुदेव आयाचित, राजा भाऊ महाकाल, ताज मोहम्मद चौधरी, कन्हैयालाल मनाना, गिरिराज किशोर तिवारी और भी जिले के बहुत से ऐसे स्वतंत्रता सेनानी हैं। ऐसे ही स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की यशोगाथा का वर्णन कविवर कृष्ण सरल ने लेखन के माध्यम से अपने कई ग्रंथों में किया है। उज्जैन में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद मालवा प्रांत के कार्यकर्ता स्वतंत्रता की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ को अमृत महोत्सव के रूप में मनाएंगे।
इस अवसर पर परिषद के महामंत्री राघव शर्मा ने बताया कि गुलामी के उस दौर की कल्पना करें जहां करोड़ों करोड़ों लोगों ने सदियों तक आजादी की एक सुबह का इंतजार किया, तब यह एहसास और बढ़ता है कि आजादी के पिचहत्तर साल का अवसर कितना ऐतिहासिक और कितना गौरवशाली पर्व है। इस पर्व में शाश्वत भारत की परंपरा भी है, स्वतंत्रता संग्राम की परछाई भी है और आजाद भारत की गौरवान्वित करने वाली प्रगति भी है। इसी महत्व को युवाओं के बीच ले जाने हेतु विद्यार्थी परिषद मालवा प्रांत 15 अगस्त 2021 से अमृत महोत्सव प्रारंभ करेगा। स्वतंत्रता दिवस के अमृत महोत्सव को लेकर उज्जैन जिले में शासकीय, अर्धशासकीय और सामाजिक संस्थाओं के द्वारा कई कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। इस कड़ी में विक्रम विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अखिलेश पांडे के मार्गदर्शन और अर्थशास्त्र विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर एस के मिश्रा के संयोजन में विश्वविद्यालय में स्वतंत्रता आंदोलन के पिचहत्तरवें वर्ष में आयोजित अमृत महोत्सव के अवसर पर सामूहिक राष्ट्रगान, साइकिल रैली, नुक्कड़ नाटक आदि का निरंतर आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में गुमनाम शहीदों की याद में कार्यक्रम का आयोजन भी विक्रम विश्वविद्यालय में संपन्न हुआ। इस अवसर पर मुख्य अतिथि राधाकिशन सिंह शास्त्री ने आजाद हिंद फौज में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में नागालैंड के कोहिमा बॉर्डर पर अंग्रेजी सेना से लोहा लेने वाले नेताजी के अद्भुत व्यक्तित्व का चित्रण किया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।